ब्यूटी पार्डर का को स्कीन किया मैने अब मैम के साथ तो इसमें मैंने स्कीन टाइप से लिएंप मैंने क्यों पैडी क्यों वैक्स ब्लीश ऑज चिल लगाने के तरीकी और जूड़ा बनाना हेस्ट्स्टायल वगरां सिखाया गया है और इसके साथ ही फर्स्ट लास में मैंने स्कीन टाइप के बारे में सिखा था हमारी स्कीन किस तरह की होती है जैसे यह ड्राइ स्कीन ओईली स्कीन और इस तरह हमने सकीन के बारे में सिखा यहां पर मैंने CTM सिखा CTM में क्लींजर, टोनर और मॉस्चुराइजर होता है इसके बाद मैनीक्यूर सिखा मैनीक्यूर में कैसे हातों की मसाज की जाती है और कैसे शुची कैसे नंटों केशास कही जाता है bench EduIK की जाता है इसके बाद हमने प्लीच सिक्का दिश में के बात इसके बा। फोडर शकब वगएरा या फोड़ पैक का यूज किया जाता है इसके बाद में ब्लीच सिखा ब्लीच के बाद में वैक सिखा और वैक्स के बाद फेशिल के बाद आई मेक अप सिखा हमने आई मेक अप आई बो यह आई मेक अप में क्या क्या चीजी यूज होती है जैसे बोरर लाइन, आई लाइनर, कैपटोक, मसकारा और इसमें कहां कौन सी चीज लगानी होती है या फिर कौन सी पॉइंट को क्या नाम देते हैं उसके बारे में बताया यह आई मेक अप में क्या क्या चीजी यूज होती हैं उसके बारे में, और यह आई ब्रोक, स्कुस तरिक्चे के होती हैं, उसके बारे में बताया एक हमारे फेस का कारकेस की स्कुस तरहागा होता है यह हमारे फेस के अरे पॉइंट का नाम दिया गया हमें